Hello friends, welcome back to our YouTube channel. दोस्तों shiba inu coin और क्रिप्टो मार्केट से जुड़ी आज की लेटेस्ट अपडेट्स आपके लिए हम इस वीडियो में लेकर आए हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल से जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर ले दोस्तों, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां पर भी आपको क्रिप्टो से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले प्राप्त होगी। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं मार्केट की। तो मार्केट यहां पर आज थोड़ा रिकवर करता हुआ नजर आ रहा है। अगर हम बात करें बीटीसी की तो आप देख सकते हैं बीटीसी यहां पर लगभग अड़तालीस हज़ार डॉलर पर पहुंच चुका है, मतलब इसे क्रॉस कर सकता है और ये फिर से पचास हज़ार डॉलर का जो रेजिस्टेंस बन चुका है उसे क्रॉस करने की कोशिश करेगा। अगर आप देखें तो अभी भी लगभग चौबीस आवर्स में अठारह सौ बाईस डॉलर ये बढ़ा हुआ है। ई टी एच भी चार हज़ार डॉलर के ऊपर आ चुका है, मतलब जितनी भी करेंसीज है वो अभी हमें ग्रीन में दिखाई दे रही है। दोस्तों अगर हम आज की बात करें तो आज थोड़ा वॉल्यूम कम होगा क्योंकि वीकेंड चल रहा है, लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो यहां पर बीटीसी ऊपर की ओर दिख रहा है लगभग three point six three percent. Market में काफी ज्यादा नेगेटिव न्यूज आ रही है। अगर हम बात करें दोस्तों रशिया की तो वहां से भी आपने देखा होगा जो बैन की न्यूज आई थी, उसके बाद कल आर बी आई की तरफ से भी यहां पर क्रिप्टो पर बैन लगाने की बातें कही गई थी। उसके अलावा अगर हम ग्लोबली देखें तो यहां पर ओमिक्रॉन का जो खतरा है दोस्तों वो भी थोड़ा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। मतलब लॉकडाउन की अगर हम बात करें तो यहां पर नीदरलैंड में लॉकडाउन लगा दिया गया है और इसके अलावा अगर आप देखें तो दूसरी कंट्रीज भी यहां पर इस बारे में थोड़ा सा विचार कर सकती है। मतलब अगर हम बात करें दोस्तों इस वायरस की तो ये वायरस बहुत तेजी से फैलता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से गवर्नमेंट यहां पर कुछ फैसले ले सकती है और उसका जो इंपैक्ट है दोस्तों वो मार्केट पर पड़ता हुआ नजर आ सकता है। अगर हम शेयर मार्केट की बात करें तो उस पर इंपैक्ट जरूर दिख रहा है। अगर हम क्रिप्टो करेंसी मार्केट की बात करें तो अभी आप देख सकते हैं इतना ज्यादा इंपैक्ट यहां पर देखने को नहीं मिल रहा है। और जैसा कि उम्मीद थी दोस्तों बीटीसी रिकवर करेगा उसी रेंज से जहां से इसने पहले भी किया था और वैसा ही हुआ, यहीं से इसने वापस से बाउंस बैक किया और सैंतालीस हज़ार डॉलर के ऊपर आ चुका है। कल आपने देखा था लगभग यहां पर forty five thousand four five five की जो वीक बनी थी उससे इसने रिकवर किया और फिर से ये ऊपर की ओर आया हुआ है। और अगर हम बात करें दोस्तों शिबा की तो शिबा भी ट्रेड कर रहा है zero point double zero double zero three one dollar पर और ट्वेंटी फोर आवर्स में लगभग one point double one percent बढ़ा हुआ है। अगर हम यहां पर प्रेडिक्शन की बात करें तो एक्सपर्ट्स का यह मानना है कि यहां से अब ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है, क्योंकि काफी दिन हो चुके हैं यहां पर शिबा जो है लगातार डाउन ट्रेंड में देखने को मिल रहा है। और अगर आप देखें तो यहां पर one point two eight percent ऊपर जरूर आया, लेकिन इसका जो मेजर सपोर्ट बना हुआ है वो है थ्री जीरो का, जहां पर यह पहले था, जहां पर अक्टूबर का ऑल टाइम हाई था दोस्तों, वहां पर यह फिर से आ चुका है और यहीं से ये बाउंस बैक करेगा। तो इसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो zero point double zero double zero three four है, जहां पर इसका पहले सपोर्ट था जिसे ब्रेक करके ये अभी डाउन में आया हुआ है। यहां पर अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम अभी भी यहां पर थोड़ा कम है, लेकिन जैसा कि यहां पर कल का दिन है दोस्तों, मार्केट जब ओपन होगा तो हो सकता है यहां पर ट्रेडिंग वॉल्यूम भी बढ़ेगा और शिबा जो है वो फिर से यहां पर ऊपर की ओर जाता हुआ दिखाई देगा। नेक्स्ट रेजिस्टेंस की अगर हम बात करें तो यहां पर zero point double zero double zero three four है, जहां पर ये इसे क्रॉस करने की कोशिश कर सकता है। अगर हम बात करें यहां पर बर्निंग की दोस्तों तो shiba inu की जो बर्निंग हो रही है वो डबल हो चुकी है नेक्स्ट सिक्सटी डेज में। यहां पर जो अपडेट प्रोवाइड की गई है उसके थ्रू यहाँ पर आपको पता चल जाएगा जो shiba inu की बर्निंग हो रही है वो काफी ज्यादा क्वांटिटी में हो रही है। अगर आप इसका कंपैरिजन पिछले कुछ दिनों से करें, यहाँ पर छब्बीस दिसंबर बड़ी बर्न पार्टी है दोस्तों, उसमें भी आप देखेंगे काफी बड़ी क्वांटिटी में यहाँ पर shiba inu को बर्न किया जाएगा। और उसके बाद भी इनके द्वारा कुछ सरप्राइजेस है जिसको यहाँ पर ये अभी डिले कर रहे हैं, मतलब अभी बताए गए नहीं है, लेकिन आने वाले टाइम में बर्न पार्टी के बाद यहाँ पर वो सरप्राइजेस के बारे में भी बताएंगे जो यहाँ पर shiba inu coin की बर्निंग से जुड़े हुए हो सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे आने वाला जो नेक्स्ट ईयर है उसमें काफी ज्यादा क्वांटिटी में shiba inu की बर्निंग की जाएगी, जो यहाँ पर स्टीवन कूपर के द्वारा भी प्लान की जा रही है। और अगर हम बात करें shiba inu के डोमिनेंस की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्विटर पर फिर से shiba inu ऊपर की ओर आ चुका है। अगर हम बात करें सेवेंटी टू आवर्स की तो Shiba was the highest mention hashtag over seventy two hour period. यहां पर अगर हम बात करें हाईएस्ट मेंशन की तो आप देख सकते हैं top six most mention crypto hashtags अगर लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में देखें तो वहां पर shiba inu नंबर वन पर बना हुआ है। डॉज, सैतामा, फ्लोकी, सेफमून और बेबी टीके आपको नीचे की साइड में दिखाई देंगे। मतलब ट्विटर पर अगर आप देखें तो यहां पर अभी भी shiba inu काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में देखने को मिल रहा है। इससे पहले भी आपने देखा था दोस्तों जब शिबा ऑल टाइम हाई पर गया था काफी ज्यादा ट्रेंडिंग पर बना हुआ था। और अगर हम बात करें यहां पर एशिया की जो लिस्ट जारी हुई है उसकी, तो आप देख सकते हैं टॉप ट्रेंड ट्रेंडिंग कॉइन्स की जो लिस्ट जारी हुई है कॉइन जेको की तरफ से, वहां पर आप देख सकते हैं ये एशिया की लिस्ट में नंबर सिक्स पर आपको shiba inu देखने को मिलेगा। मार्केट कैप के बेसिस पर अगर हम देखें तो अठारह बिलियन डॉलर मार्केट कैप यहां पर shiba inu का है। अगर हम एशिया की बात करें या इंडिया की बात करें दोस्तों तो इंडिया में सबसे ज्यादा ट्रेड होने वाला कॉइन जो है वो shiba inu बना हुआ है। मतलब इंडिया के लोग काफी ज्यादा इसे पसंद करते हैं और इसी वजह से अगर आप देखें तो इंडिया में अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इंतजार कर रहे हैं कि यहां पर कुछ अच्छी खबर क्रिप्टो बिल को लेकर आ जाए। वैसे दोस्तों अगर हम क्रिप्टो बिल की बात करें तो उसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा। आर बी आई की जो मीटिंग हुई थी दोस्तों उसमें यहां पर यह कहा गया था कि आर बी आई फिर से यही चाहती है कि क्रिप्टो पूरे तरीके से बैन हो, मतलब वहां पर उनका कोई सपोर्ट वो क्रिप्टो को नहीं देना चाहती है। उसके बाद अगर आप देखें तो अभी गवर्नमेंट के द्वारा कोई फैसला नहीं लिया गया है, तो अगर आपने क्रिप्टो मार्केट से एग्जिट लिया हुआ है तो आप फिर से यहां पर एंट्री ले सकते हैं। और बहुत सारे लोग दोस्तों जो यहां पर आने वाले कुछ टाइम में एंट्री लेंगे वो भी यहां पर शिबा में ट्रेड कर सकते हैं। अगर हम बात करें यहां पर बर्निंग की तो आप देख सकते हैं another three million S H I B burn, जहां पर स्टीवन कूपर के द्वारा लगभग सिक्स our पहले यहां पर तीन मिलियन shiba inu coin को फिर से बर्न किया गया है। बर्निंग एड्रेस यहां पर इथर स्कैन का शेयर किया गया है और आप देख सकते हैं सिक्स आवर्स फिफ्टी फाइव मिनट्स पहले ये बर्निंग हुई है। टोटल क्वांटिटी आप देख सकते हैं लगभग यहां पर लाख टोकन को यहां पर बर्न किया गया।
तीस
अगर हम कीमत की बात करें लगभग छियानवे डॉलर यहां पर लगातार स्टीवन कूपर बर्न कर रहे हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहां पर शीप बर्न के द्वारा भी बर्न किया गया, लगभग यहां पर one point two million Shiba Inu coin को डेड वॉलेट में ट्रांसफर किया गया है। और अगर हम बात करें ट्रांजैक्शन की, लगभग one hour thirty seven minutes पहले का ये ट्रांजैक्शन है। अड़तीस डॉलर के shiba inu token यहां पर बर्न किए। तो बर्निंग दोस्तों लगातार हो रही है। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पर आस्क the doctor जो यहाँ पर शिबा को सपोर्ट कर रहा है, और इन्होंने यहाँ पर एक ट्वीट किया हुआ है, reliable source just told me the following timelines, जहां पर एक सोर्स के थ्रू इन्होंने एक ट्वीट किया हुआ है कि रॉबिनहुड शिबा को लिस्ट कर सकता है मार्च अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी टू में। वैसे दोस्तों अगर हम देखें तो काफी लोगों को उम्मीद है कि यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी टू में shiba inu list होगा। जनवरी की न्यूज भी आपने सुनी थी जहां पर यह कहा जा रहा था कि जनवरी में शिबा को लिस्ट कर सकता है, लेकिन अभी तक रॉबिनहुड ऑफिशियली कोई भी अनाउंसमेंट नहीं कर रहा है और उनकी तरफ से कोई भी जानकारी नहीं दी जा रही है कि क्या वो किसी कॉइन को लिस्ट करने वाले हैं, क्या वो शिबा को लिस्ट करने वाले हैं। अगर उनके प्लेटफॉर्म की बात करें, लगभग सात क्रिप्टो को अभी सपोर्ट करते हैं, जिसमें डॉज एकमात्र मीम कॉइन है, उसके अलावा कोई भी ऐसा कॉइन नहीं है मीम कॉइन जिसे वो सपोर्ट करते हैं। अगर हम शिबा की बात करें, शिबा मीम कॉइन जरूर है दोस्तों, लेकिन टेक्निकली काफी स्ट्रॉन्ग है और हो सकता है आने वाले टाइम में शिबा रॉबिनहुड पर लिस्ट हो जाएगा। लेकिन अभी की अगर हम बात करें तो अभी यहां पर सिर्फ रूमर्स ही देखने को मिल रही है, कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन न्यूज जो है वो अभी तक निकल कर नहीं आई है, तो हमें इंतजार करना चाहिए रॉबिनहुड का। लेकिन अगर हम रॉबिनहुड की बात करें तो रॉबिनहुड के अलावा बहुत सारे ऐसे एक्सचेंजेस आ चुके हैं दोस्तों जिन्होंने शिबा को लिस्ट कर दिया है, तो आप वहां से उसकी ट्रेडिंग कर सकते हैं। और अभी अगर हम देखें तो रॉबिनहुड पर आता भी है तो शायद उसका इंपैक्ट जो है वो थोड़ा कम हो जाए, अगर वो पहले लॉन्च करता तो इंपैक्ट काफी ज्यादा हो सकता था। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पर शिबा जोन जो है उसका जो कंस्ट्रक्शन है वो यहाँ पर कंटिन्यू हो रहा है, आप देख सकते हैं। हम बात कर रहे हैं वेनेजुएला की, जहां पर शिबा जोन क्रिएट हो रहा है और उसकी कुछ पिक्चर्स यहाँ पर शेयर की गई है, जो आप देख सकते हैं। यहाँ पर ये पिक्चर शेयर की गई है दोस्तों ड्रोन के थ्रू कि किस प्रकार से यहाँ पर कितने एरिया में शिबा जोन क्रिएट किया जा रहा है। और अगर आप देखें तो ये बहुत ही अच्छा साइन है क्योंकि काफी लोग यहाँ पर shiba inu से जुड़े हुए हैं। वेनेजुएला की अगर हम बात करें तो वेनेजुएला में शिबा को काफी ज्यादा पसंद किया जाता है। इसके अलावा अगर आप देखें shiba inu का एक इवेंट यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जा रहा है एरोग्वे स्टेट में और यहाँ से कुछ पिक्चर शेयर की गई है।
सकते हैं। बी
डेटा कंसल्टेंसी यहाँ पर शिबा को सपोर्ट कर रहा है। इसके अलावा अगर हम ट्विटर की बात करें तो आप देख सकते हैं ट्विटर पर shib army फिर से ट्रेंडिंग में देखने को मिल रही है। उसके साथ ही रॉबिनहुड भी यहाँ पर ट्रेंडिंग में देखने को मिल रहा था जो थोड़ा सा डाउन में आ चुका है, और लॉकडाउन भी यहाँ पर ट्रेंडिंग में देखने को मिल रहा है। दोस्तों लॉकडाउन ट्रेंडिंग में इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि नीदरलैंड में लॉकडाउन लग चुका है, जिस वजह से काफी लोग उसे टेक कर रहे हैं, उसे मेंशन कर रहे हैं।
दोस्तों।
और कोई भी अपडेट निकल के आती है shiba inu coin या क्रिप्टो मार्केट से जुड़ी हुई तो हम आपके लिए जरूर लेकर आएंगे, तो चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। अब हम आपको मिलते हैं किसी और नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, धन्यवाद।